विंध्य गौ सेवा समिति के अध्यक्ष अंकित सिंह बघेल ने अपने समिति के साथियों के साथ कलेक्ट्रेट पहुंचकर ज्ञापन सौंपा और गौ माता पर हो रहे अत्याचार व उनकी हत्या पर अंकुश लगाने व गौ माताओं की समुचित व्यवस्था बनाने के लिए कलेक्टर से बात कही और ज्ञापन के माध्यम से गौ सेवकों ने कलेक्टर से आग्रह किया कि रीवा ज़िले में घट रही इस प्रकार गौ माता हत्या तथा गौ मांस के विकास पर प्रतिबंध तथा कठोर कार्रवाई की जाए।
अंकुश ताम्रकार जी, हम लगातार अपने समिति के माध्यम से गौ सेवा में नियंत्रण लगे हुए हैं। जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास हो रहा है आदमी कर किया जा रहा है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी समस्या है गौ माता की दुर्दशा की और गौ हत्या की, और लगातार गौ तस्करी की जा रही है। अभी हाल ही की घटना है हमारे कोतवाली थाना अंतर्गत बीस चालीस किलो मांस के लगभग पाया गया था। उसमें किसी तरह के दो लोगों की गिरफ्तारी भी हुई, लेकिन गिरफ्तारी होने के बाद बाद में उन्हें छोड़ दिया जाता है। का, कानून में ऐसी कौन सी कोई धारा नहीं है कि जो गौ माता को के लिए दोबारा उनको न छोड़ा जाए, उनको लेन देन करके छोड़ दिया जाता है, बाद में वो फिर उसी कार्य पे लग जाएँ। और ये अगर ये नहीं होता तो मैं अपने समिति के माध्यम से इसमें और आगे आवाज़ ले जाऊंगा।